दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले नवादा में नवरात्री की महा अश्टमी पर एक सन की दामाद का रद रूप देखने को मिला जहां ससुवाल पहुँचे दामाद ने शास और पत्मे की हत्याग कर दिया आपको वताती चले की नवादा में एक सन की दामाद ने अपनी सास और पत्मी की हत्या कर दिया घटना सोंबार की रात्री नवादा जिले के हिसुआ थाना छत्र के हिसुआ नगर परिसद छत्र अंतरगत प्रोफेसर कॉलोनी की है मिर्तकों की पहचान गया जिले के अत्री थाना चत्र के सुधीर सिंग की पत्मी संगीता देवी एबं पुत्री मौसमी कुमारी के रूप में के गई है जो प्रोफेसर कोलोनी में किराय के एक मकान में रहती थी वहें पुलीस ने घटना की सूचना पर घटनास्थल पर पहूँच कर सब को अपने कबजे में ले लिया आरूपित दामाद नवादा जिले के अकवर पुर्थाना चत्र अंतरगत पहारपुर गाउनिवासी बिनोत सिंग का पुत्र सुभम कुमार वताया गया है अस्थानिये लोगों के अनुसार दामाद ने घटना को अंजाम तब दिया जब मुहले के लोग देवी मंदिर में चल रहे प्रवचन को सुन रहे थे लोगों के अनुसार पती पत्नी के बीच हमेशा जगरा होते रहता था सुमबार को दामाद सुभम कुमार अपने छोटा साला के साथ ससुराल आया और खुद बाजार चला गया था आपको वताती चले की उसका छोटा साला बाजार चला गया और इस दोरान घर में कोई पुरुस नहीं था तभी पती पत्नी के बीच नोक जोक सुरू हो गए जिस पर पती सुभम अपनी पत्नी को वेरहमी से मार पीट करने लगा इस दोरान सुभम इट से पत्नी पर बार किया और बेटी की पिटाई होता देखकर मा बीच वचाब करने पहुँची जिसके बाद सास को भी सुभम ने उसी इट से सर पर बेरहमी से बार कर देया घटना में दोनों माबेटी की मौके पर ही मौत हो गई वता जा रहा है कि मिर्तका मौसमी का एक तीन मा की पुत्रे भी है फिलाल हिस्वा थना की पुलीस दोनों सब को कपचे में लेकर पोस्ट मौटम के लिए नवादा सदर अस्पताल बेज कर मामले की छानवीन में जुट गई है तो वड़ी खबर नवादा से है जहां नवादा जिले के हिसुआ थाना छित्र अंतरगत प्रोफेसर कॉलोनी में एक सन की दामाद ने अपने सास और पत्मे की हत्याग कर दिया दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले